तो कल रात से लेकर अभी तक के जो आखिरी 24 घंटे रहे हैं ना, वो बड़े ही ड्रामेटिक रहे हैं। आपको कतारीज आउट होते दिख रहे हैं अभी बिडिंग वॉर से। सर जिम रेटक्लिफ के पास ज़्यादा पावर दिख रही है और ऐसा लग रहा है कि सर जिम रेटक्लिफ ही आपके नए ओनर होने वाले हैं। मैच है आज वुल्व्स के अगेंस्ट और एक बड़ा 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 क्या भैया, मतलब ह्यूमंगस और टाइप का ब्लो लग गया है। Marcus Rashford won't be available against Wolves because he is sidelined due to an injury. और यहाँ पर रफाल वरान की बस एक पॉजिटिव न्यूज़ है that Raphael Varane is back with Manchester United और आज के वो मैच डे स्क्वाड में हो सकते हैं। garnacho पे ये अपडेट है कि भाई garnacho आपके अभी एक दो हफ्ते और लगेंगे, उनको कम से कम एक हफ्ता और लगेगा जब वो स्टार्ट कर सकते हैं यूनाइटेड के लिए। लेकिन welcome back to one MUFC, your daily dose of Manchester United. और आज रात में ना हमें खेलना है Wolves के अगेंस्ट। अब liverpool, न्यूकासल, ब्राइटन, स्पर्स, सारी की सारी टीमें फाइट कर रही हैं टॉप फोर के लिए और उन सारी टीमों के बीच में हम भी बैठे हुए हैं अभी। और हम में और liverpool में ना सिर्फ एक पॉइंट का फासला है। ऑल्दो हमारे हाथ में एक गेम इन हैंड है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप प्रेशर देखो यहाँ पर हमारे ऊपर इसलिए क्योंकि आप पिछले दोनों गेम हार कर आ रहे हो। ऑल्दो I get it कि यूनाइटेड का होम पे रिकॉर्ड बहुत अच्छा है, यूनाइटेड हारी नहीं है मैच डे वन के बाद से, लेकिन जब उम्मीद नहीं होती ना कि यूनाइटेड हार जाएगी तब तब यूनाइटेड हार जाती है। लेकिन नहीं, अपन नेगेटिव साइड पे इतनी बात नहीं करेंगे। देखो सबसे पहले तो ओनरशिप के रिगार्डिंग जो अपडेट है वो मैं आपको दे देता हूँ। कल रात में मैंने लाइव स्ट्रीम भी की थी, बट फिर भी मैं आपको एक बार दोहरा देता हूँ। अभी according to latest reports Sir Jim Ratcliffe is in the driving position. अभी वो मतलब हॉट सीट पर बैठ ही चुके हैं, बस अभी दस्तखत आपके साइन होना बाकी हैं। यहाँ पर सर जिम रेटक्लिफ की जो इनोस ग्रुप है वो आपकी ओन कर सकती है Manchester United को। अब देखो मेरे अपने पर्सनल जो एम्बिशन है वो इस क्लब को लेकर ये है कि हमें एक ऐसा ओनर आ, मतलब हमें ओन करे जो पैसा क्लब में डालने को तैयार हो। अब यहाँ पर जो रिपोर्ट्स आ रही हैं उसके हिसाब से सर जिम रेटक्लिफ लोन लेकर ही Manchester United को रीबिल्ड करेंगे। एंड यहाँ पर आपके ट्रांसफर्स के लिए नहीं, लेकिन जो ओल्ड ट्रैफर्ड का रीस्ट्रक्चर होना है, जो आपके ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ को इम्प्रूवमेंट चाहिए है, उन सारी चीज़ों के लिए सर जिम रेटक्लिफ ग्लेजर्स की तरह ही लोन का सहारा लेकर आपके क्लब में पैसा इंजेक्ट करने की कोशिश करेंगे। तो उससे ज़्यादा कुछ बदलेगा नहीं, आपके ऊपर ऑलरेडी लोन है और डेट पे डेट आपके ऊपर चढ़ता जाएगा। आप ऑलरेडी इतने ज़्यादा प्रॉब्लम में हो ड्यू टू डेट, क्योंकि आपके ऊपर एक बजट कैप लग जाता है हर ट्रांसफर मार्केट में जाकर कि आप इतना ही पैसा खर्च कर सकते हो। एंड अभी जो न्यू रूल्स एंड रेगुलेशंस आएंगे आपके फाइनेंशियल फेयर प्ले के, उसके बाद तो थोड़ा और डिफिकल्ट हो जाएगा Manchester United के लिए अगर वो इस बात को फॉलो करना चाहते हैं। अब देखो कतारीज के पास भी चार महीने का वक्त था, उन्होंने चार महीने में क्लब की पूरी जो फाइनेंशियल बुक्स थी उनको रीड किया है, आपकी जो ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ थी उनको देखा है, आपके ग्लोबल फैन बेस को देखा है, सोशल मीडिया नंबर्स को देखा है, आपका ग्लोबल रेवेन्यू को देखा है। तो उसके बाद अगर कतारीज जो ग्लेजर्स का प्लेस्ड अमाउंट है, जो वो डिमांडिंग प्राइस है, उसको अगर मैच नहीं कर पा रहे हैं और अगर वो सर जिम रेटक्लिफ के अगेंस्ट आपके आउटबिड हो रहे हैं तो इसमें कतारीज की गलती है। लेकिन अगर आप लॉजिकल बेसिस पर सोचो, अगर मैं एक बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूं और मुझे पता है कि ये बिजनेस में पैसा इन्वेस्ट करने का मतलब ये नहीं है कि मुझे हंड्रेड परसेंट अश्योरिटी मिल रही है कि सक्सेस मिलेगा ही मिलेगा, राइट। मार्केट वैल्यू उस जो जिस भी बिजनेस की मैं अगर देखूं तो उसकी अगर कम है और जो बेचने वाला आदमी है वो मुझसे डबल दी अमाउंट मांग रहा है या फिर one point five x the amount मांग रहा है, तो क्या मुझे इन्वेस्ट करना चाहिए? तो बहुत सारे लोग कहेंगे नहीं, और यही चीज़ आपकी Qatar करने की कोशिश कर रही है। उनके लिए अगर मैं देखूं इंडिविजुअल एंटाइटी के एंड पर बहुत सही डिसीजन है कि वो इतना ज़्यादा पैसा जो डिमांड कर रहे हैं आपके ग्लेजर्स उसको नहीं दे रहे हैं, राइट। क्यों अब लेकिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो यहाँ पर है ना वो ये है कि आने वाले टाइम में जब आपकी liverpool और आपकी स्पर्स ये सारी टीमें अवेलेबल होंगी सेल के लिए, और अभी देखो आप, आप अगर liverpool में कतारीज जाते हैं तो उनको उनके स्टेडियम में पैसा इन्वेस्ट करना नहीं है क्योंकि उनका अभी ऑलरेडी एक्सपेंशन चल रहा है। आप अगर स्पर्स के स्टेडियम में जाओगे आपको ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ पे ज़्यादा पैसा नहीं डालना पड़ेगा क्योंकि अभी उन्होंने नया ट्रेनिंग, अ, जो ग्राउंड है वो भी करवाया है। आप अगर उनका स्टेडियम देखोगे अभी यूके में बेस्ट स्टेडियम उन्हीं का है। तो यहाँ पर फ़ायदे की सौदा कौन से क्लब को अटेन करने में, कौन से क्लब को ओन करने में? It would be Tottenham Hotspurs अगर आप पैसे के माफिक देखो तो। लेकिन अगर आप इमेज, इमेज के साइड पर देखो और आप कितनी बड़ी अपनी जो एक नेगेटिव इमेज बनी हुई है वेस्टर्न मीडिया में, वो सारी चीज़ें अगर आप इंप्रूव करना चाहते हो तो यूनाइटेड को ओन करके और उनको वापस से वहाँ ले जाकर जहाँ वो एक टाइम पर थे, तो उस चीज़ से वो, वो अचीव करके आप अपना जो एक पब्लिक इमेज है वो बहुत इंप्रूव कर लोगे। लेकिन इसमें पैसा बहुत इन्वेस्ट होगा और इसीलिए कहीं ना कहीं कतारीज हाथ खींच रहे हैं पीछे। लेकिन अभी लेटेस्ट रिपोर्ट जो आई थी आपके, आ, माइक कीगन की रिपोर्ट आई और बाकी लोग, लोगों की जो रिपोर्ट आई है, उनके हिसाब से भाई एक लास्ट मिनट आपका ऑफर प्लेस करने की कोशिश कर रहे हैं कतारीज, जिससे कि जो अभी प्रेशर उनके ऊपर है या फिर जो हाथ से कमान छूटती दिख रही है वो वापस से थोड़े उनके कंट्रोल में है। आप देखो ग्लेजर्स को पैसे से मतलब है, अब चाहे सर जिम रेटक्लिफ आए चाहे ग्लेजर्स आए, उनको उससे घंटा फर्क नहीं पड़ता, राइट। तो यहाँ पर बहुत बड़ा एक टाइम पीरियड है पूरे यूनाइटेड फैन बेस के लिए, चाहे वो ग्लोबल हो चाहे वो लोकल हो, क्योंकि ये हमारा जो भी डिसीजन आने वाला है ओनरशिप के रिगार्डिंग हमारे आने वाले दस साल पंद्रह साल बीस साल डिसाइड कर सकता है। और अगर ओनर अच्छे आए, जैसे कि सर जिम रेटक्लिफ ने आकर वो सारी चीज़ें कर दी जो आपके कतारीज ने प्रपोज्ड प्लान में रखी थी, तो फिर no one will bat an eye, right. यहाँ पर लेकिन अगर आप लॉजिकल बेसिस पर सोचो तो अगर कोई इंसान आ रहा है और लोन पर और ज़्यादा लोन चढ़ाकर आपको हेल्प करने की कोशिश कर रहा है तो आप जहाँ थे वहीं आ जाओगे। हो सकता है एक दो सीज़न में आप अच्छा कर लो, लेकिन फिर बात वहीं आ जाएगी कि आपके पास सेल उसके फाइनेंशियल कैप लगेगा, आप ज़्यादा पैसा खर्च करोगे नहीं, आपका ओल्ड ट्रैफर्ड का रीडेवलपमेंट वगैरह होगा नहीं होगा, उस पर भी एक सवाल निशान खड़ा हो जाएगा। देखो ये क्लब ये क्लब कायदे में मर रहा है, right. Old Trafford is dying. Carrington की जो फैसिलिटीज़ हैं वो चीख रही हैं भाई के वी नीड अपग्रेड, और ये अपग्रेड कोई भी ला, ला कर देगा, चाहे ओल्ड ट्रैफर्ड पर दे, चाहे वो टीम में दे, चाहे वो आपके ट्रेनिंग फैसिलिटीज़ में दे। United fans would love him. अब वो चाहे सर जिम रैटक्लिफ हो, चाहे वो आपके शेख शेख जासिम हो, लेकिन बस प्रॉब्लम ये है कि जो फाइनेंशियल एक आप देख रहे हो ना कि स्टेबिलिटी जिस इंसान से मिल सकती है वो आपके शेख जासिम है, ना कि सर जिम रैटक्लिफ। लेकिन अगर दोनों में से कोई भी आता है, आई जस्ट होप जो भी आए वो यूनाइटेड को वापस से वहाँ ले जाने की कोशिश करे और जो ग्लेजर्स ने किया है बस उसको ना दोहराएं। एंड खासकर ये ये एक डर मेरा सर जिम रैटक्लिफ के रिगार्डिंग ज़्यादा है, बट लेट्स सी क्या होता है। बट अब बात करते हैं भाई थोड़ा मैच के बारे में। वुल्व्स के अगेंस्ट मैच हमारा। अब देखो यार, यहाँ पे यूनाइटेड के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। चैंपियंस लीग प्लेसेस के लिए लिवरपूल फाइट करने लगी है वापस से, उन्होंने पिछले छः के छः गेम जीते हैं और आज भी हमारे ऊपर प्रेशर है कि अगर हमने यहाँ पर पॉइंट्स ड्रॉप किए तो हम टॉप फोर से बाहर जा सकते हैं, क्योंकि अभी आपको चेल्सी से खेलना है, आपको फुलम से भी खेलना है। और आपको याद होगा कि फुलम ने हमारी क्या नाक में दम किया था जब एफए कप में वो हमसे टकराए थे। और इवन वर्ल्ड कप से पहले जो हमारा मैच था फुलम से, वो भी आखिरी मिनट में विनर स्कोर किया था आपके garnacho ने, तो उनके अगेंस्ट भी हमारे गेम्स ईजी नहीं रहे हैं। बस थोड़ा सा एक एडवांटेज आज के गेम को लेकर ये है कि आपका जो मैच है वो ओल्ड ट्रैफर्ड पर है और ओल्ड ट्रैफर्ड पर रिकॉर्ड आपका इस सीज़न काफ़ी शानदार रहा है। आपने गोल सिर्फ कम कंसीड किए, सिर्फ आठ गोल कंसीड किए और आपने गोल्स मतलब अच्छे अमाउंट पे तो नहीं बोलूँगा स्कोर किए, लेकिन हाँ सिग्निफिकेंटली अगर आप देखो तो बेटर है आपका गोल स्कोरिंग रिकॉर्ड होम के ऊपर। लेकिन सबसे बड़ा ब्लो जो लगा है ना आज के इस गेम से पहले, वो है आपके मार्कस rashford की अनअवेलेबिलिटी। अब अगर rashford अवेलेबल नहीं है तो फिर आप किस पे रिलाई करोगे गोल स्कोर करने के लिए, कौन आपको मैच निकाल के देगा? वैसे अगर पिछले दो तीन महीने में देखा जाए तो rashford ने भी कुछ किया नहीं है, उन्होंने भी टीम को let down ही किया है। आपके casemiro का फॉर्म डाउन जा रहा है, आपके डेविड डिया गलतियां कर रहे हैं, आपके एरिक्सन का फॉर्म डाउन है, Sancho is not performing, Martial से गोल्स हो, स्कोर हो नहीं रहे हैं, Weghorst is good for nothing. तो टीम अभी ना बहुत ही ज़्यादा एक डेस्परेट सिचुएशन में है और यहाँ पर इस डेस्परेट सिचुएशन के बीच में अगर आपका एक ऐसा प्लेयर जो कि आपको थोड़ा स्टेबलाइज करता है वो अगर अवेलेबल नहीं है तो फिर अगली रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन लेगा? ब्रूनो से देखो अब हम ये कहेंगे कि यार Bruno you know should step up और ऐसा वैसा, बट ब्रूनो तो ब्रूनो पूरे सीजन में ही अच्छा खेलता हुआ है। इट्स नॉट लाइक कि ब्रूनो ने अपना गेम जो है वो हाईलाइट नहीं किया है, उसने लीड नहीं किया है फ्रॉम द फ्रंट, उसने किया है। बट अब अगर आपके फॉरवर्ड्स उसके नंबर ऑफ क्रिएटेड चांसेस को कन्वर्ट ही नहीं करेंगे तो फिर ब्रूनो अकेले दम पर नहीं मैच जिता लेगा ना, ब्रूनो आपको अकेले दम पर कुछ नहीं करके देगा। और इसीलिए आज मार्शल का स्टेप अप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप सोचो पिछले तीन साल में केवल नौ गोल स्कोर किए प्रीमियर लीग के अंदर, और यहाँ पर आपको आपकी वजह से कहीं ना कहीं ये डिसीजन लेना टेन हैग के लिए आसान हो रहा था कि वो मूव ऑन कर सकते हैं रोनाल्डो से, और उनके पास एक गोल स्कोरर है जो कि आपके you know मैचेस में एक बेहतरीन लिंकअप प्ले बना सकता है rashford के साथ, ब्रूनो के साथ, एंड ज़्यादा मैक्सिमम गोल्स आपको दे सकता है। और ये इसकी थोड़ी सी झलक हमें देखने को मिली भी थी प्री सीजन टूर पर, बट अभी ऐसा नहीं हो रहा है। यूनाइटेड डिफेंसिवली बहुत एरर कर रही है। आपने अगर विला वाला गेम देखा होगा, वी वर वेरी लकी कि हमने कंसीड नहीं किया। अगर आपने ब्राइटन वाला गेम देखा होगा, we were the second best team उस दिन, Brighton just ripped us apart. आपने लास्ट मैच देखा हमारा, West Ham were toying us, और, और यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम पता है क्या है कि जो आपके अभी तक सुपरस्टार प्लेयर्स थे जो कि कैराबाओ कप से पहले परफॉर्म कर रहे थे, अब वो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं। आप casemiro की बात करो, आप मार्कस rashford की बात करो, आप चाहे you know एक एक सेटबैक ये भी है कि आपके पास नई अवेलेबिलिटी रफ़ाएल वरान की और आपके लिसांड्रो मार्टिनेज की इतने सारे गेम्स हैं, तो इसलिए भी आप सफ़र कर रहे हो। पॉजिटिव ये है कि आज रफ़ाएल वरान वापस आएंगे, but I am not expecting him to start the game, क्योंकि इंजरी से वापस आकर सीधा आप उसको नब्बे मिनट या फिर साठ मिनट भी नहीं दे सकते। You know वरान को आपको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी आपका सबसे बड़ा गेम आ रहा है सीजन का, जो कि एफ ए कप का फाइनल अगेंस्ट मैन सिटी, तो उससे पहले रिस्क में डालना और इतना बड़ा रिस्क ले लेना का, कायदे में रफ़ाएल वरान के केस में, वो सही नहीं होगा, वो लॉजिकल नहीं होगा, तो हमें वो भी मैनेज करना पड़ेगा। देखो अगर आज मैं आज की टीम सिलेक्शन की बात करूं तो यहाँ पर डेविड डिया को तो बारे में बोल ही दिया है टेन हैग ने कि he won't drop David De Gea, तो वो तो स्टार्ट करेंगे ही करेंगे। बिसाका या फिर आपके डिएगो डेलो, कौन स्टार्ट करना चाहिए राइट बैक सिचुएशन में? अब देखो यार यहाँ पे आपको गोल्स चाहिए, right, and I get it कि बिसाका की परफॉर्मेंसेस सही रही हैं, लेकिन मुझे गोल्स चाहिए तो फिर यार मुझे एक अटैकिंग इनपुट वाला प्लेयर डालना पड़ेगा राइट बैक पर। And I am not saying this कि बिसाका ने अच्छा नहीं किया है, बिसाका ने इंप्रूवमेंट नहीं दिखाई है, लेकिन आज की गेम में आपको रिस्क लेना पड़ेगा। भले ही आप अगर डिफेंसिवली थोड़ा एक्सपोज होगे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ से आपको आउटस्कोर करने की कोशिश करनी पड़ेगी, क्योंकि पिछले दोनों मैचेस में आपने गोल स्कोर नहीं किए हैं, आपका गोल स्कोरिंग फॉर्म भी बहुत ज़्यादा ख़राब है, आप अपना एक्सजी अंडर परफॉर्म कर रहे हो और वैसे भी इनको मैक्सिमम चांस मिलते हैं तब जाकर ये गोल स्कोर करते हैं। तो हमें ये चीज़ देखनी पड़ेगी भाई कि हमारा जो ओवरऑल सेटअप में उसमें कितने प्लेयर्स ऐसे हैं जो कि चांसेस क्रिएट कर पाएँ, राइट। और यहाँ पर एंटनी का वर्क रेट डेलो को हेल्प कर देगा इतना। देखो अगर मैं सही बताऊँ तो Wolves का अटैक उतना पावरफुल नहीं है जितना आपका वेस्ट हैम के पास ऑप्शंस थे या फिर ब्राइटन है आपकी, वुल्व्स का अटैक उतना पावरफुल नहीं है। उन्होंने गोल्स भी कम स्कोर किए हैं, वो गोल्स अभी ब्राइटन के अगेंस्ट छः कंसीड करके भी आए हैं। तो हमें देखना पड़ेगा यार कि हमें गेम कैसे मैनेज करना है। ना वरान को जैसे कि मैंने बोला मैं स्टार्ट नहीं दूंगा, I would pick Lindelof and Luke Shaw once again. उनकी परफॉर्मेंसेस अच्छी रही है यार, मैं उनको ब्लेम नहीं करूंगा, क्योंकि अब कीपर अगर आपका फकअप कर रहा है या फिर आपका एक कोई इंडिविजुअल एरर हो रहा है तो उस पर आप नहीं ब्लेम कर सकते अपने दो सेंटर बैक्स पे। I start Tyrell Malacia on the left back position. Midfield में एरिक्सन एंड uh, आपके Casemiro, and it's it's a huge huge opportunity यार फॉर फॉर एवरी प्लेयर कि वो अब स्टेप अप करे और अपना जो लॉस्ट फॉर्म है वो वापस से गेन करे, कॉन्फिडेंस हासिल करे ओल्ड ट्रैफर्ड पर जीत कर, क्योंकि बहुत ज़रूरी है आपको टॉप फोर सिक्योर करना। क्योंकि अगर आपकी ओनरशिप की सिचुएशन क्लियरिटी मतलब एक क्लियर हो भी जाती है और जो भी आएगा तो तब भी आपको चैंपियंस लीग फुटबॉल चाहिए होगी। अगर आप टेन हैग का स्टेटमेंट सुनो कल के प्रेस कॉन्फ्रेंस में, उसने यही बोला यार कि लास्ट ईयर जब मैं प्लेयर से बात कर रहा था, उनको जब प्रोजेक्ट एक्सप्लेन किया तो you know most of them wanted to come to United. Casemiro is is an example, आपके एरिक्सन को अगर आप देखो इट्स एन एग्जाम्पल, आपका Lisandro Martinez is an example. तो यहाँ पर कहीं ना कहीं यार आपको अगर बड़े नाम पुल करने हैं, वर्ल्ड क्लास प्लेयर्स पुल करने हैं टीम में, तो आपको चैंपियंस लीग तो चाहिए ही चाहिए, राइट। यहाँ पर ये मेरी मिडफील्ड होगी alongside Bruno Fernandes obviously. Right wing पर आई वुड स्टार्ट आपकी एंटनी, लेफ्ट विंग पर ऑब्वियसली Rashford नहीं है तो Sancho becomes the obvious choice, and up top I don't want to see Wout Weghorst. If Wout Weghorst starts tonight भाई मैं मेरा दिमाग खराब हो जाएगा, आई विल बी ऑनेस्ट. और अप टॉप आपका एंटनी मार्शल। अब देखो सेट पीसेस पर हमेशा Wolves ने हमें परेशान किया है। Wolves के अगेंस्ट हमारे सारे फिक्सचर्स बहुत केजी रहते हैं, हम जीत जाते हैं वन नील से, टू वन से, लेकिन Wolves हमारे नाक में दम कर लेते हैं। भले ही Wolves किस, किसी भी टीम के अगेंस्ट कितना भी स्ट्रगल करके आ रही हो, लेकिन against Manchester United doesn't matter it's it's is it home और इट्स इट्स अवे, लेकिन Wolves हमेशा हमें परेशान करती है, राइट। तो यहाँ पर भाई आपको सेट पीसेस पर ध्यान रखना पड़ेगा कि आप फंबल नहीं कर रहे हो, आप फकअप नहीं कर रहे हो, आपको डुअल्स जीतने पड़ेंगे। उनके पास भी प्लेयर्स हैं जो कि क्रिएट करते हैं चांसेस उनके लिए बहुत अच्छे लेवल पे, बट उनके पास फिनिशर्स नहीं है। आप रूबन नेवेस की बात करो, बाकी प्लेयर्स की बात करो, they have sort of match winners. And अगर यहाँ पर लेपेतेगी की बात की जाए यार, तो देखो he has been in pretty unlucky situation at times जहाँ पर वो अच्छा खेले भी हैं बट वो विन नहीं निकाल पाए। I just hope we don't bottle it tonight, because Old Trafford पर इतने अच्छे रिकॉर्ड के बाद अगर आप अब जो business end of the season है अगर आप उस पर फकअप करोगे तो फिर कहीं ना कहीं आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं, पूरा का पूरा जो एक थ्रेशर होता है ना वो लेकर सर लेके घुस जाओगे। And I don't want that, I want United to play Champions League next season, क्योंकि तभी आप बड़े नाम पुल कर पाओगे। एंड डेफिनेटली इस क्लब के लिए यूरोपा लीग नहीं है। आप अगर अपने आप को एक बड़ा क्लब मानते हो या बोलते हो और बनना चाहते हो वापस से, तो आपको Champions League football regular years खेलनी पड़ेगी, जो कि अभी थोड़ी सी दिक्कत में लग रही है। देखो लिवरपूल जीतेगी हारेगी उस समय फ़र्क नहीं है, हमें इस चीज़ से फ़र्क पड़ना चाहिए कि हमारी टीम क्या कर रही है पिच के ऊपर। एंड दो सेटबैक्स के बाद इट्स हाई टाइम कि हम बाउंस बैक करें, एंड आई जस्ट होप कि हम जीत जाएं आज। uh, बाकी तो आई मीन अभी सिचुएशन जैसी भी है ओनरशिप को लेकर और हमारी परफॉर्मेंस को लेकर अच्छा फील नहीं होता है, but it is what it is, right. But that's it from my side. मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर। शाम में ज्वाइन करिएगा वॉच अलोंग पे। Up until then, glory glory Man United, up the fucking Reds. Will always keep the red flag flying high as Manchester United will never die.